Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और यहां पर हम आज आपको बताएंगे जो कि Class 12th Biology का बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और हाँ, बायोलॉजी का मैंने पूरा सिलेबस पढ़ा दिया है, जाके चैनल पे आप देख सकते हैं। लिंग सहलग्नता, जी हाँ, सेक्स लिंकेज क्या है, दे देता है कि लिंग सहलग्न वंशागति किसे कहते हैं, और या फिर दे देगा कि वर्णाधता, haemophilia, तो किसी का भी वो दे देगा। तो आज हम इसमें दोनों कवर करेंगे कि लिंग लिंग सहलग्नता क्या है या फिर लिंग सहलग्न वंशागति किसे कहते हैं। दोनों में से कोई एक रहेगा, है दोनों एक ही है, ठीक है ना। अगर इसके पहले अगर हम लोग देखें कि सहलग्नता की व्याख्या क्या है देखेंगे, और इसके पहले देखेंगे हम लोग सहलग्नता होती क्या है, क्योंकि लिंग सहलग्नता जानने से पहले आप लोग को सहलग्नता के बारे में पता होना चाहिए, तभी इसके बारे में आप पूरा डिटेल में समझेंगे। तो चलिए पहले इससे हम लोग पहले सहलग्नता जानते हैं और सहलग्नता की व्याख्या किसने की, फिर देखेंगे लिंग सहलग्न की वंशागति क्या होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो सबसे हम लोग पहले देखते हैं कि सहलग्नता यानी कि लिंकेज है क्या, सहलग्नता होती क्या है। तो जब दो या दो से अधिक जीन्स एक ही गुणसूत्र पर तथा एक दूसरे के पास स्थित हों, जब दो या दो से अधिक जीन्स एक ही गुणसूत्र पर या एक दूसरे के पास स्थित हों, तब यह स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं दिखाते बल्कि एक साथ वंशानुगत होते हैं और इस लक्षण को सहलग्नता कहते हैं। तो बात समझ आई, सहलग्नता क्या होती है? जब दो या दो से अधिक जीन्स एक ही गुणसूत्र पर तथा एक दूसरे के पास स्थित होते हैं तब यह स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं दिखाते बल्कि एक साथ वंशानुगत होते हैं और इस लक्षण को सहलग्नता कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? सहलग्नता कहा जाता है। अब आपका आता है सहलग्नता की व्याख्या। आखिरकार ये सहलग्नता की व्याख्या किसने की थी? तो प्रसिद्ध वैज्ञानिक मॉर्गन ने सहलग्नता का अध्ययन फल मक्खी में किया। जो प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे और वैज्ञानिक का नाम क्या था? मॉर्गन था। प्रसिद्ध वैज्ञानिक मॉर्गन ने सहलग्नता का अध्ययन फल मक्खी में किया। उन्होंने बताया कि जो जीन्स एक ही गुणसूत्र पर स्थित होते हैं उन्हीं के कारण ही सहलग्नता उत्पन्न होती है और इसकी तीव्रता गुणसूत्रों में जीन्स की दूरी पर निर्भर करती है। और इनकी जो तीव्रता होती है वो किस पर निर्भर करती है? तो गुणसूत्रों में जीन्स की दूरी पर, जो उनके बीच डिस्टेंस होती है उन पर निर्भर करती है। तो दे देगा, कभी कभी ऑब्जेक्टिव बन जाता है कि लिंग सहलग्नता की व्याख्या किसने की थी? तो सहलग्नता की व्याख्या मॉर्गन ने किया था। किस में किया था? फल मक्खी में किया था।
सहलग्नता की तीव्रता सहलग्नी जीनों के बीच की दूरी के व्युत्क्रमी होती है। क्या होती है? व्युत्क्रमी होती है। किसकी होती है? सहलग्नी जीनों के बीच की क्या होती है? व्युत्क्रमी होती है। अब आपकी आती है लिंग सहलग्नता। ये लिंग सहलग्नता क्या होती है, यानी कि बोले तो सेक्स लिंकेज। तो यह विशेष प्रकार की सहलग्नता है जो उन जीन्स के बीच पाई जाती है जो लिंग गुणसूत्रों में उपस्थित होती हैं। यह विशेष प्रकार क्या होती है? सहलग्नता है जो उन जीन्स के बीच पाई जाती है जो लिंग गुणसूत्र में क्या होते हैं? उपस्थित होते हैं, किंतु लिंग निर्धारण से संबंधित नहीं होते। लेकिन ये कभी लिंग निर्धारण नहीं करेंगे। ये आप सोचिए कि ये बेबी या बेबी यानी कि गर्ल या फिर बॉय को जन्म देने में सहायक होते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होते। ये केवल रोग उत्पन्न करेंगे, किंतु लिंग निर्धारण से संबंधित नहीं होते। समजात या विषमजात युग्मज एक्स वाई गुणसूत्रों के खंडों की स्थिति के अनुसार ये जीन विनिमय नहीं कर पाती हैं। ठीक है, अब हम लोग जानते हैं लिंग सहलग्नता से कौन-कौन से रोग उत्पन्न होते हैं। तो मनुष्य में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनके जीन्स लिंग गुणसूत्रों के संलग्न रहकर पीढ़ी दर पीढ़ी वंशागति होते रहते हैं, और इस प्रकार की वंशागति को हम लोग क्रॉस Criss cross vanshagati कहते हैं। और इसी कारण वर्णांधता, haemophilia इत्यादि रोग भी होती है। तो ये जो रोग होते हैं किसके अंतर्गत आते हैं? तो वो लिंग सहलग्नता के अंतर्गत आते हैं। तो सबसे पहले देखो haemophilia, फिर हम लोग देखेंगे वर्णांधता। ठीक है, जो यहाँ पे वर्णांधता है यह लिंग सहलग्नता से ही उत्पन्न होने वाले रोग होते हैं। तो चलिए देखते हैं वर्णांधता क्या होती है। वर्णांधता को बोलते हैं colour blindness, colour blindness. तो यह एक अप्रभावी जीन्स द्वारा नियंत्रित लिंग संलग्न रोग है। इसमें मनुष्य को लाल व हरे रंग में अंतर नहीं दिखाई देता, यानी कि वो लोग लाल और हरे रंग में अंतर नहीं स्पष्ट कर पाते कि वो लाल है या फिर हरा है। अतः यह रोग लाल हरा अंधापन कहलाता है। यानी कि जिस, जिसको वर्णांधता रोग हुआ है वह यह नहीं बता सकता कि यह लाल है कि हरा है, यानी कि लाल और हरे में वो विभेद उत्पन्न नहीं कर पाता है। इसीलिए इस रोग से ग्रसित व्यक्ति को लाल हरा अंधापन रोगी भी कहा जाता है, या फिर इस रोग को लाल हरा अंधापन कहते हैं। यह लिंग सहलग्न अप्रभावी लक्षण है जो रिसेसिव जीन द्वारा होता है। इसका जीन एक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है। जो वर्णांधता का जीन होता है वो किस पर स्थित होता है? तो याद रखना, जो वर्णांधता का जो जीन्स होते हैं वह यक्स गुणसूत्र पर स्थित होते हैं, क्योंकि मनुष्य में यानी कि बोले तुम मेल और फीमेल में जो मेल होती है मेल और एक क्या होती है फीमेल, एक मेल होता है दूसरा फीमेल होती है। तो मेल में जो गुणसूत्र पाया जाता है वो एक्स वाई पाया जाता है और फीमेल में एक्स एक्स पाया जाता है। तो जो वर्णांधता के जीन होते हैं वो किस पर स्थित होते हैं? यक्स गुणसूत्र पर स्थित होते हैं तथा वाई गुणसूत्र पर युग्म विकल्पी का क्या होता है? अभाव होता है, यानी कि वह स्थित इस पर नहीं होती। स्त्रियों में यक्स यक्स तथा पुरुषों में यक्स वाई लिंग गुणसूत्र होते हैं। इससे यह स्पष्ट है कि स्त्री तभी वर्णांधता होगी जब इनके दोनों यक्स गुणसूत्र पर वर्णांधता के अप्रभावी जीन उपस्थित होंगे, किंतु पुरुषों में एक ही अप्रभावी जीन होते हैं। जी जिन होने पर क्या होते हैं? वर्णांध आ जाती है। यानी कह सकते हैं कि जो महिलाओं में, यानी कि देखें तो जो लड़कियों में यक्स गुणसूत्र दो होते हैं, जब तक दोनों पे नहीं रहेगा तब तक वो वर्णांध नहीं होगी। लेकिन अगर मेल पर केवल एक ही पर पे आ जाए, क्योंकि यह एक ही होते हैं, अगर एक पर ही आ जाएगी वर्णांध के जीन तो वह क्या हो जाएगा? वर्णांध हो जाएगा। ठीक है, और दूसरी आती है आपकी haemophilia रोग, यह भी हमारी लिंग संलग्नता के अंतर्गत आती है। आप लिंग संलग्नता पर दे देता है संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, और ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और सो इसको आप पढ़िए ज़रूर और अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ठीक है, तो haemophilia क्या होती है? इस रोग में चोट लग जाने पर रक्त का थक्का नहीं बनता, जिसके कारण रक्त लगातार बहता रहता है। अगर किसी को haemophilia रोग हो जाती है तो उसमें क्या होता है कि अगर कभी भी आपको चोट लग जाएगी तो जो आपका ब्लड होगा, खून होगा, वो रुकेगा नहीं, वो बल्कि हमेशा और हमेशा क्या रहता है? बहता रहता है। तो हम लोग जाने संलग्न क्या होती है, संलग्न की व्याख्या किसने की थी, और लिंग संलग्नता क्या होती है, और लिंग संलग्नता की वंशागति में दो देखिए, एक वर्णांधता और haemophilia, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है Class 12th Biology के लिए, तो इसको आप पढ़ के जरूर जाइएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।